इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे indian oil corporation stock को लेकर, यानी शेयर को लेकर बात करेंगे। तो दोस्तों देखिए, आज का ट्रेडिंग सीजन में 0.36 परसेंट का दोस्तों गिरावट होकर मार्केट में क्लोज किया indian oil corporation ने, यानी पेट्रोल पंप का शेयर ने। तो दोस्तों देखिए, अगर एक महीने की गिरावट की बात की जाए तो 20 परसेंट का दोस्तों गिरावट किया इंडियन ऑयल ने। दोस्तों इतना मतलब रिकॉर्ड दोस्तों तोड़ दिया है। अगर छः महीने की बाई गिरावट की बात की जाए तो 15.37 परसेंट का दोस्तों गिरावट किया है छः महीने में। अगर दोस्तों एक साल की रिटर्न की बात की जाए तो 59.30 परसेंट का मतलब रिटर्न दिया है इंडियन ऑयल ने। स्टॉक तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन दोस्तों इसने जो ऑल टाइम हाई किया था 196.80 का, उसके बाद ही इंडियन ऑयल का स्टॉक में गिरावट, लगातार गिरावट गिरावट थमने का नाम नहीं ले रहा है। तो दोस्तों देखिए, इसका नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। कल अगर बाजार बाजार खुलते इसका जो 145 का जो रेजिस्टेंस लेवल है वो अगर पार करता है तो स्टॉक में तेजी आ सकता है, जैसे 170, 160, 180 का टारगेट दिखा सकता है। लेकिन दोस्तों देखिए, थोड़ा समय लगेगा, दो मिनट तीन मिनट का टाइम, मतलब दो तीन महीने का भाई समय लगेगा, ठीक है। जनवरी या फरवरी तक अगर आप वेट करेंगे ना तो इसका टारगेट आप रख सकते हैं 200 का, क्योंकि दोस्तों नया साल आने वाला है और इसका जो गिरावट है वो रिकवरी होकर अच्छा मतलब बाज़ार में तेज़ी आ सकता है, ठीक है। तो पैनिक नहीं होने का है, होल्ड कीजिए। अगर फाइव इयर्स की रिटर्न की बात की जाए तो दोस्तों 15.25% का रिटर्न दिया है। फाइव इयर्स पहले इसका वैल्यू कितना था, नाइन्टी फाइव रुपीज़, उसके बाद ही गिरा, आप देख सकते हैं फिफ्टी सिक्स में आया, बाद में रिवर्सल होके one percent two percent one percent two percent होकर डायरेक्टली ऑल टाइम हाई किया था वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स का, नाइन्टी सिक्स पॉइंट एट्टी का हाई किया था। उसके बाद ही इंडियन ऑयल के शेयर में गिरावट। लेकिन दोस्तों बाज़ार तो इतना खास नहीं है, बाज़ार की अगर कंडीशन मुताबिक देख लेते हैं, फाइनेंस को भी देख लेते हैं, तो देखिए बाज़ार का कंडीशन इतना मतलब अच्छा नहीं है। निफ्टी को देखिए गिरावट है, आज का ट्रेडिंग सीजन में one hundred thirty five percent का गिरावट किया है और सेंसेक्स ने गिरावट किया फाइव हंड्रेड फिफ्टी थ्री का, निफ्टी बैंक ने भी गिरावट किया है थ्री हंड्रेड थ्री थर्टी टू का। तो हर स्टॉक में तो अभी गिरावट चल रहा है। लेकिन देखिए अगर कल बाजार खुलते इसका जो सपोर्टिंग लेवल है वन हंड्रेड फोर्टी फाइव, ठीक है, वो अगर पार करता है तो वन परसेंट टू परसेंट या फाइव परसेंट तक तेजी आ सकता है, लेकिन समय लगेगा, दो परसेंट एक परसेंट करके जाएगा, बाद में रिटर्न आपको दे सकता है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए पैनिक नहीं होने का है, वो ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए है और इसका आप टारगेट रख सकते हैं, दो साल की अगर टारगेट रख रहे हैं तो दोस्तों आप रख सकते हैं थ्री हंड्रेड फिफ्टी का, ठीक है। तो इंतज़ार करिए, आपको गोल्ड भी दे सकता है ये श्योर ये शेयर। दोस्तों वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, अपना राय कमेंट में ज़रूर बताना। Thank you for watching everyone.